दोस्तों नमस्कार और स्वागत है एक और वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या आप जो है आपके पास अगर कोई पेट है, जैसे डॉग है, cat है या कोई एग्जॉटिक बर्ड है, तो क्या आप उसे India में Domestic फ्लाइट्स में अपने साथ कैरी कर सकते हैं, अपने साथ कहीं ले जा सकते हैं या नहीं। तो इस विषय पर दोस्तों आज हम बात करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। इस चैनल पर दोस्तों मैं एक्सॉटिक पेट से रिलेटेड जो है कई इश्यूज पे वीडियोस डालते रहता हूँ। लीगल इश्यूज हो गए, उनके हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज हो गए, तो उस पर मैं वीडियो रेगुलर डालते रहता हूँ। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे दोस्तों तो इसे जो है लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों। दोस्तों तो बात करते हैं कि अगर आपके पास पेट है तो इसको Domestic फ्लाइट्स में कैसे कैरी किया जाए। दोस्तों देखिए, मैक्सिमम सारे Domestic में कुछ को छोड़ दिया जाए तो सारे Domestic प्लेन्स में जो है दोस्तों ये प्रोविजन होता है कि अगर आपके पास कोई पेट है जैसे कि डॉग, cat या बर्ड, तो उसको कैरी कर सकते हैं अपने साथ, या अगर अपने साथ नहीं कैरी कर सकते हैं दोस्तों तो उसको आप कार्गो, जो कार्गो होता है उसमें आप उसको कैरी कर सकते हैं। कंडीशन ये रहता है दोस्तों कि जब आप उसे कैरी कर रहे हो तो उसके लिए जो कुछ, जो कोई भी जो है एनिमल डॉग या cat कैरी करने के लिए दोस्तों कुछ बॉक्सेस होते हैं, जो कैरी बॉक्सेस होते हैं, उसमें स्पेशली जो इनके लिए बने होते हैं उसमें जो है इनको आपको डाल के कैरी करना होता है। और इनकी वेट, वेट भी जो होता है दोस्तों वो भी फिक्स्ड है। इसके लिए अलग से आपको जो है, आपने अपना टिकट तो बुक कर लिया है प्लेन में, लेकिन दोस्तों साथ में इनके लिए अलग से आपको जो है इनके वेट के अकॉर्डिंग जो है इसको एक्स्ट्रा लगेज के हिसाब से इनको आपको चार्जेस पे करने होते हैं दोस्तों। और जो वेट के वेट और चार्जेस है वो अलग-अलग जो है फ्लाइट की कंपनी जो अलग-अलग सर्विस प्रोवाइडर है उनके हिसाब से वो सब अलग-अलग चार्जेस रहते हैं दोस्तों। लेकिन दो, दो चीज़ें दोस्तों कॉमन है, वो मैक्सिमम जिस किसी भी मतलब फ्लाइट की जिस भी कंपनी में जाए या किसी भी फ्लाइट से आप जाए, एयर India हो, इंडिगो हो, स्पाइस जेट हो, दो चीज़ें हैं दोस्तों जो मैंडेटरी होती है। जो पहली होती है दोस्तों कि अगर आपका डॉग है, cat है या जो भी बर्ड है उससे रिलेटेड जो है दोस्तों उसका जो हेल्थ सर्टिफिकेट है, उसके है एक जो है वैलिड हेल्थ सर्टिफिकेट और वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट्स जो होते हैं, अगर वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट है तो बर्ड्स के नहीं होते, लेकिन जो हेल्थ सर्टिफिकेट और वैक्सीनेटेड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट जो होते हैं दोस्तों ये हर जगह मांगे जाते हैं दोस्तों। तो इसकी रिक्वायरमेंट मस्ट होती है किसी भी Domestic फ्लाइट में अगर आपने पेट को कैरी करना चाहते हैं तो ये मस्ट होता है। उसके बाद दोस्तों जो दूसरी चीज होती है, अगर आपका पेट जो है अगर फाइव के जी से कम होता है तो उसको आप अपने साथ जो है फाइव के जी से कम है इंक्लूडिंग बॉक्स वेट जिस बॉक्स में आप कैरी कर रहे हैं, और उसकी अगर साइज छोटे जैसे कि रैबिट है या कोई बर्ड है तो इन सब छोटे पेट होते हैं, इनका वेट कम होता है, तो इनको जो है दोस्तों आप अपने साथ जो है अपने फ्लाइट में कैरी कर सकते हैं।
लेकिन कंडीशन ये है दोस्तों कि उस फ्लाइट में है दोस्तों मैक्सिमम अगर किसी फ्लाइट में कैरी कर रहे हैं तो दो से ज्यादा ऐसे पेट्स को मैक्सिमम लिमिट दो होती है दोस्तों जिनको आप कैबिन में अपने साथ कैरी कर सकते हैं, वरना बाकी जो है उसको आपको कार्गो में ही भेजना होता है दोस्तों। और उसमें भी जो है दोस्तों देखिए, पहली जो है आप जब भी अगर अपने जो पेट को कैरी करने चाह रहे हैं तो उससे पहले आप सबसे पहली रिक्वायरमेंट होती है दोस्तों कि एक बार आप जो भी जिस भी फ्लाइट से जा रहे हैं तो उसमें पहले पता कर लें कि उसमें वो जो पेट है उसकी फैसिलिटी, उसमें पेट पेट्स ले जाने की फैसिलिटी अवेलेबल है या नहीं है दोस्तों। और अगर उसमें नहीं है और उसका अगर उसमें है तो ठीक है, वेल एंड गुड, नहीं है तो आपको फिर दूसरी फ्लाइट देखनी होगी। और अगर अवेलेबल है तो उसमें वेट क्या है और उसके चार्जेस क्या क्या है और सर्टिफिकेट्स रिक्वायरमेंट क्या क्या है, ये भी आप पता कर लें। उसके बाद ही दोस्तों आप जो है वहां जाए और या अप्रोच करिए दोस्तों। होप दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो और इंफॉर्मेटिव लगी हो। और अगर इससे रिलेटेड आपका अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हो या कुछ जानना चाहते हो दोस्तों तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों। Thank you.